तेजस्वी यादव को सीबीआई और ईडी में उलझाकर भारतीय जनता पार्टी ने तगड़ी योजना बनाई है। और इधर एक तरफ तेजस्वी यादव सीबीआई से परेशान है तो दूसरी तरफ अमित शाह तेजस्वी यादव के गढ़ में पहुंच रहे हैं। तेजस्वी यादव का गढ़ इसलिए क्योंकि अब राजद के लिए सब कुछ तेजस्वी यादव है और तेजस्वी यादव के बिना राजद कुछ नहीं है। आप समझिए कि अभी लोकसभा के चुनाव में लगभग डेढ़ से दो साल का वक्त है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी तेजस्वी यादव के चेहरे से इतनी चिंतित है कि इतने दिन पहले से ही बिहार के चुनावी मैदान में खुद केंद्रीय मंत्री अमित शाह उतर रहे हैं और ऐलान कर रहे हैं कि अब भारतीय जनता पार्टी बिहार में अपने प्रचार प्रसार का आगाज करेगी। एक बात और ध्यान दीजिए कि अमित शाह पटना में रैली नहीं करेंगे, बल्कि अमित शाह रैली करने के लिए सीमांचल के क्षेत्र में जाएंगे, जहां माना जाता है कि मुसलमानों की संख्या सबसे ज्यादा है। और सीमांचल में जाकर अमित शाह क्या करने वाले हैं, इसका अंदाजा सभी को है। भारतीय जनता पार्टी ने तेजस्वी यादव को बिहार की राजनीति से खत्म करने के लिए सीमांचल को इसलिए चुना क्योंकि वहां पर जाकर हिंदुत्व का मुद्दा और राष्ट्रवाद सबसे ऊपर रहेगा। और तेजस्वी यादव के लिए सबसे बड़ी परेशानी भी यही है कि भाजपा के राष्ट्रवाद से जीता जाए। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर। आने वाले 23 तथा 24 सितंबर को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पूर्णिया और किशनगंज में रैली करेंगे और किशनगंज में पहले से ही मुसलमान केंद्रित मुद्दों को लेकर कई प्रकार के विवाद होते रहे हैं। वहां पर भारतीय जनता पार्टी की अगर राजनीति की बात करेंगे तो स्थिति खराब है तथा वहां पर भाजपा का एक भी विधायक नहीं है। पूरे किशनगंज जिले की अगर बात करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी का सिर्फ एकमात्र एमएलसी है, लेकिन विधानसभा में अगर किसी विधायक की बात करेंगे तो पूरे किशनगंज जिले से भाजपा का कोई भी उम्मीदवार चुनाव नहीं जीत सका है। भाजपा वैसे भी गठबंधन में रहती है तो उन जिलों में ध्यान कमी देती है, मतलब कि कम उम्मीदवारों को ही उतारती है। अगर भाजपा वहां पर ध्रुवीकरण की राजनीति करती है और उसमें कामयाब होती है, तब सीधे तौर पर चोट तेजस्वी यादव और तेजस्वी यादव की राजनीति पर होगी। तेजस्वी यादव को शायद इस बात का अंदाजा ना हो कि भारतीय जनता पार्टी ने सालों पहले मिशन बिहार का आगाज क्यों कर दिया है, लेकिन राजनीति को करीब से समझने वाले बताते हैं कि जब अमित शाह कहीं मैदान में उतरते हैं तब उसके आगे और पीछे की कहानी बड़ी लंबी होती है। और हम सबके सामने उत्तर प्रदेश का उदाहरण है, जहां अखिलेश यादव और मायावती एक साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी को लोकसभा चुनाव में वे हरा नहीं पाए। हालांकि समीकरण दूसरा हो सकता है, लेकिन राजनीति में बिहार के अंदर भी वह समीकरण कब बने इसका कोई अंदाजा नहीं। मतलब कि भारतीय जनता पार्टी फुल प्रूफ योजना के साथ सीमांचल से ही मिशन बिहार का आगाज कर रही है। और अमित Shah के आने से पहले साध्वी निरंजन ज्योति से लेकर केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय तक का सीमांचल का दौरा हो चुका है। अब इसके बाद वहां पर अमित Shah पहुंचेंगे और बताया जा रहा है कि सिर्फ अमित Shah नहीं बल्कि इसके बाद भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और फिर तमाम मंत्री पहुंचेंगे और इसी के साथ 35 लोकसभा सीटों पर जीत दर्ज करने के मिशन की शुरुआत हो जाएगी। भाजपा चाहती है कि किसी भी कीमत पर अगर लोकसभा के चुनाव में तेजस्वी यादव को हरा दिया जाए तब उनके चेहरे की जो चमक है वह थोड़ी फीकी पड़ जाएगी और भारतीय जनता पार्टी को भी शायद मूल्यांकन करने का एक मौका मिल जाएगा कि वह किस चेहरे पर भरोसा भरोसा कर सकती है। क्योंकि अभी तक अगर स्पष्ट तौर पर बोला जाए तो भाजपा के पास तेजस्वी यादव के जोड़ का कोई चेहरा नहीं है, कोई ऐसा चेहरा नहीं है जो तेजस्वी यादव को सीधे तौर पर चुनौती दे सके। अब इसी मायने में उस किशनगंज और पूर्णिया का दौरा सबसे महत्वपूर्ण माना जा रहा है, जहां से भारतीय जनता पार्टी तो खाता तक नहीं खोल पाती, लेकिन मिशन बिहार का आगाज उसी सीमांचल के इलाके से, उसी पूर्णिया किशनगंज से हो रहा है। बाकी अमित Shah आएंगे, साध्वी निरंजन ज्योति जैसी नेताओं का दौरा हो चुका, अन्य नेता भी केंद्रीय मंत्री आएंगे वहां पर, तब कैसा माहौल बनेगा, धीरे धीरे माहौल किस दिशा में आगे बढ़ेगा और उससे कैसा राजनीतिक समीकरण बनेगा, यह सब कुछ कहीं ना कहीं आगे आने वाले लोकसभा चुनाव में बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। और यह सब कुछ सोचकर समझकर अमित Shah का दौरा या कह लीजिए कि भाजपा का मिशन 35 या मिशन बिहार का आगाज सीमांचल के इलाके से हो रहा है। बाकी सीमांचल राजद का गढ़ माना जाता है, वहां पर मुसलमानों की संख्या ज्यादा है, तो माना जाता है कि मुसलमान जो वोटर हैं वो एक तरफा तेजस्वी यादव का साथ देंगे या फिर राजद का साथ देते आए हैं, इसीलिए उसे हमेशा से राजद का मजबूत गढ़ कहा जाता है। और अब भाजपा की नजर राजद के उसी मजबूत गढ़ पर लग चुकी है। बाकी आपका क्या सोचना है, आपका क्या विचार है, उसे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो शेयर कीजिएगा, Facebook पेज को लाइक कीजिएगा। बाकी मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में किसी नई खबर के साथ। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।